मैं आपको इस बात की श्योरिटी दे रहा हूं, अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से बिल्कुल अकेले में बैठकर शांतिपूर्ण तरीके से नोट्स बनाते हुए समझते हुए आपने देख लिया तो bills of exchange के लिए आपको और कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारा का सारा नॉलेज आपको पूरा मिल जाएगा और आप क्लास में टॉपर बनने वाले हो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद, ठीक है। हेलो स्टूडेंट्स, आपके एग्जाम खत्म हो गए और आप सेकंड टर्म के लिए आप लोगों ने अपना सिलेबस शुरू कर दिया है। तो आज हमारे पास accoutancy class 11 का जो चैप्टर है वो है bills of exchange, ठीक है। तो bills of exchange वैसे भी जनरली जो है ये फाइनल टर्म के लिए ही हमेशा ये चैप्टर आता है। बाकी इस बार आपको फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म में डिवाइडेड है, तो फिर आपका ये चैप्टर अब काम आने वाला है। इसे ध्यान से आप पढ़ लीजिए क्योंकि इसमें से बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके बनेंगे, ठीक है। तो चलते हैं हम इस वीडियो की ओर और लेकर आते हैं आपके लिए एक अच्छा सा इसमें आसान सा कॉन्सेप्ट जिससे आपको bills of exchange की पूरी नॉलेज हो जाए। तो देखिए bills of exchange जो है, अगर मैं बात करूं इस चैप्टर की तो सबसे पहले कहूंगा कि related with related with credit sale and purchase of goods, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है किससे रिलेट करेगा, bills of exchange कहाँ यूज होता है ये वर्ड, सबसे पहले जानना ही जरूरी है। सबसे पहले इंटरेस्ट आ जाए आपको कि हाँ ये चैप्टर है क्या, इस चैप्टर में सीखना क्या है। पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर में कोई भी अकाउंट नहीं बनने वाला है, सारा का सारा जनरल एंट्री है। जनरल एंट्री किससे रिलेटेड, बहुत ही आसान है, लिमिटेड, यानी कि जनरल एंट्री एकदम जो है अनलिमिटेड जनरल एंट्रीज चल रही हैं इसमें, केवल और केवल किससे related, credit sale and purchase of goods and its process, ठीक है। तो देखिए प्रोसेस क्या होता है कि जब उधार सामान बेचा और खरीदा जाता है तो होता क्या है कि वहां पर एक डॉक्यूमेंट, एक इंस्ट्रूमेंट तैयार किया जाएगा, कोई भी एक पर्ची तो बनाया जाएगा ना एविडेंस के लिए, उसी का नाम होगा आपका bills of exchange, राइट। तो bills of exchange अब लास्ट में ये गारंटीड है, इसमें क्या प्रोसेसिंग है वो सारी चीजें हम आपको इसके अंदर कंटिन्यू आगे बताएंगे। चलते हैं चैप्टर की ओर, ठीक है। और सेकेंड टर्म का आपका कोर्स यहाँ से स्टार्ट हो गया है। कोशिश करके हम टाइम निकालकर किसी सेशन को लाइव भी करने की कोशिश करेंगे। आप चैनल को यहाँ पर शेयर कर दीजिएगा ताकि जो है इस वीडियो को भी शेयर कर दीजिए, चैनल को शेयर कर दीजिए, बता दीजिए स्टूडेंट को सेकेंड टर्म का कोर्स स्टार्ट हो गया है। और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ये सेकेंड टर्म का कोर्स पूरा आपको जो भी अपलोड हो टाइम टू टाइम मिलता रहे, ठीक है। कोई चैप्टर कोई वीडियो मिस ना हो जाए आपसे। तो देखिए यहाँ पर मैंने बताया ये चैप्टर है किससे रिलेटेड है भाई, related with credit sale and purchase of goods, ठीक है सर। अब देखिए इसी का नाम आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, ऐसा नहीं है कि ये कुछ नया नाम है। देखिए यहाँ पर bills of exchange का दूसरा नाम होता है invoice. क्या होता है सर? invoice. invoice आपने पढ़ा हुआ होगा जरूर, सोर्स डॉक्यूमेंट्स वाले चैप्टर में आपने पढ़ा होगा। अब इसे invoice कह लीजिए या शॉर्टली में इसको बिल कह लीजिए, बात एक ही है। तो sir bills of exchange, invoice या बिल, ठीक है, इसे याद रखेंगे। किससे रिलेटेड है सर ये? Credit sale and purchase of goods से रिलेटेड है, ठीक है सर। bills of exchange की अगर मैं बात करूं और तो मैं कह देता हूं, यहां पर लिख देता हूं an important, an important सोर्स डॉक्यूमेंट, सही है। आपने एक सोर्स डॉक्यूमेंट वाउचर वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो उसी से रिलेटेड ये वर्ड है ना, source document, important source document. तो सोर्स डॉक्यूमेंट में बहुत सारे हमारे, अ, एग्जाम्पल्स आते हैं, उसमें से bills of exchange भी एक एग्जाम्पल है सोर्स डॉक्यूमेंट का। अब सोर्स डॉक्यूमेंट होता क्या, अगर बाई चांस आपने फर्स्ट टर्म में नहीं पढ़ा है ध्यान से, तो मैं यहीं पर क्लियर करा देता हूं सोर्स डॉक्यूमेंट किसे कहते हैं आप। तो सोर्स डॉक्यूमेंट का मीनिंग क्या होता है, देखिए मैं यहां पर लिख देता हूं primary evidence, primary evidence of a transaction, ठीक है। एक ट्रांजैक्शन के प्राइमरी एविडेंस को हम क्या कहते हैं, सोर्स डॉक्यूमेंट कहते हैं। जैसे आपका, अ, कैश मेमो हो गया, इसके अलावा आपका रिसिप्ट हो गया, चेक हो गया, पेन स्लिप हो गया, ये सारी चीजें किसके अंदर का पार्ट है, ये सब सोर्स डॉक्यूमेंट है जो किसी ट्रांजैक्शन का क्या होता है, प्राइमरी प्रूफ होता है, प्राइमरी एविडेंस होता है ना। तो उसमें से एक invoice यानी कि bills of exchange भी आपका सोर्स डॉक्यूमेंट है, सही है। अब किस लिए बनाया जाता है प्राइमरी एविडेंस, ये क्या करेगा समझते हैं इसको भी। आगे चलते हैं bills of exchange के बारे में और एक दो बातें जानते हैं। देखिए इसको कहा जाता है a written document, a written document या इंस्ट्रूमेंट, सही है। अब इंस्ट्रूमेंट भी कहा गया है, कई बच्चे जो है इससे कंफ्यूज ना हो जाए कि इंस्ट्रूमेंट क्या है, इसलिए मैंने लिख दिया अ रिटन डॉक्यूमेंट। इसमें क्या ऐसा लिखा होगा, इसमें लिखा होगा कि ये सम ऑफ अमाउंट इस डेट को इस पर्सन को पेबल है या फिर जिसके पास ये बिल मिलेगा उसको पेबल है, ठीक है। तो ध्यान रखें इस बात का, इसमें लिखा होता है कि इस पर्सन ने इतने रुपए का अमाउंट का गुड्स हमसे परचेज किया है और ये इतने दिन बाद, दो महीने बाद, तीन महीने बाद हमें अमाउंट देगा या फिर ये बिल जिसके पास होगा उसको मिलेगा। ये बात इसके ऊपर लिखी होती है, सबके साइन होते हैं, सबके मतलब सेलर का साइन होगा और किसका साइन होगा सर, परचेजर का भी साइन होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और इंपॉर्टेंट बातें जानते हैं इससे रिलेटेड। देखिए अ रिटन डॉक्यूमेंट और इंस्ट्रूमेंट की बात मैंने आपको बता दी, ठीक है, ठीक है सर। तो इसमें लिखा होता है। इसके अलावा आगे चलते हैं और इसमें क्या बातें जानने वाली हैं आगे देखिए, इसमें समझा रहा हूं मैं। It is make by the seller, कौन बनाएगा सर, सेलर। मैं आपको इस बात की श्योरिटी दे रहा हूं, अगर आपने इस वीडियो को ध्यान से बिल्कुल अकेले में बैठकर शांतिपूर्ण तरीके से नोट्स बनाते हुए समझते हुए आपने देख लिया तो bills of exchange के लिए आपको और कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारा का सारा नॉलेज आपको पूरा मिल जाएगा और आप क्लास में टॉपर बनने वाले हो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद, ठीक है। तो चलते हैं। अब देखिए यहां पर मैंने कहा it is make by the seller. कौन बनाएगा सर इसको, सेलर बनाता है हमेशा। सेलर कौन होता है sir, who sold the goods. और फिलहाल इस चैप्टर में हम बात कर रहे हैं क्रेडिट में सोल्ड करने के ना, उधार में बेचना, तभी तो bills of exchange की जरूरत पड़ रही है, वरना क्या होता अगर नगद में सामान बेचते तो हम क्या करते, वहां पर कैश मेमो इशू कर देते, बात खत्म हो जाती। यहां तो कल को पैसा लेना है ना उससे, तो कोई एविडेंस तो चाहिए उसका। वही एविडेंस क्या है, bills of exchange. यानी कि जब सेलर उधार में गुड्स बेचेगा तो उसको कोई एविडेंस चाहिए, प्रूफ चाहिए कि कल को पैसा दे, क्या पता कल को मना कर दे। तो कल को मना ना करे तो लीगली वैलिड होने के लिए देखिए क्या करना पड़ेगा, सेलर को एक डॉक्यूमेंट तैयार करना पड़ेगा रिटर्न, जिसका नाम है bills of exchange या invoice नाम है। ठीक है सर, चलिए इसके बाद कहा जाता है it is an unconditional order. भाई ये अनकंडीशनल लिखा है, एक बार बच्चे ने कंडीशनर लिख लिया था, ये कंडीशनर वंडीशनर नहीं है, क्या है, अनकंडीशनल ऑर्डर। कहा जाता है शर्त रहित प्रपत्र है। यानी कि सर अनकंडीशनल ऑर्डर का मतलब, शर्त रहित प्रपत्र का मतलब है कल को जितने महीने बाद के लिए पेमेंट ड्यू है उतने महीने बाद परचेजर को पेमेंट करना ही होगा। वो मना नहीं कर सकता कि मेरा सामान नहीं बिका मैं पैसे नहीं दूंगा, या, अ, लॉस बाय फायर हो गया, गुड्स जो है आग से जलकर नुकसान हो गया उनका, मैं पैसे नहीं दूंगा, ऐसा कोई भी वो आर्ग्यूमेंट नहीं कर सकता। उसे पैसे देने ही पड़ेंगे। कब देने पड़ेंगे सर? जब भी वो मैच्योरिटी पीरियड आएगी, यानी कि जब भी वो टाइम पीरियड पूरा होगा तब उसे पैसे देने पड़ेंगे। इसलिए कहा जाता है इसको अनकंडीशनल ऑर्डर। सही है, हर चीज का एक एक्ट बना हुआ है, आप सबको पता है। तो इसमें भी जो एक्ट है इससे रिलेटेड कौन सा एक्ट है वो ध्यान रख लेना चाहिए आपको। वन मार्क्स में कई बार आपसे पूछ लिया जाएगा। तो यहां पर जो एक्ट होता है सर वो होता है the negotiable, the negotiable instrument act 1881। सही है, ये एक्ट होता है आपका द नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881। यहां पर bills of exchange से रिलेटेड भी सारी बात, यानी कि डेफिनेशन से लेकर कोई भी डिस्प्यूट होता है इस केस में, वो सारे रूल्स एंड रेगुलेशन यहां पर मेंशन है इस एक्ट में। ठीक है, तो इस एक्ट को आपको याद रखना है, द नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881। ठीक है, तो मैं बात कर रहा था bills of exchange कौन बनाता है सर, वो बनाता है सेलर। और क्यों बनाता है सर? क्योंकि एक प्रूफ चाहिए, एक ट्रांजैक्शन का प्रूफ तो चाहिए ना, क्योंकि उधार में सामान बेचा है, कल को वो पैसे दे, इसके श्योरिटी के लिए हमको एक बिल तैयार करना पड़ता है। ठीक है, चलिए अब इस चीज को समझाने के बाद मैं आपको लेकर चलता हूं आगे, इसी कॉन्सेप्ट में आगे हम क्या पढ़ने वाले हैं देखिए। बाकी जैसे जैसे जो चीजें काम की जहां होंगी वहां मैं बताता रहूंगा आपको। देखिए जो bills of exchange है, मैंने शॉर्टली में लिखा है, ये bills of exchange जनरली यहां पर आप देख रहे हैं कि दो लोग हैं इस bills of exchange के काम में, दो लोग हैं, एक है सर सेलर और एक है सर परचेजर। देखिए मैं यहां पर बताऊंगा नहीं सेलर कौन है, who sold the goods on credit. क्यों सर, कैश में बेचने वाला भी तो होता है, होता है, लेकिन इस चैप्टर में बात कर रहा हूं उधार की। परचेजर कौन होता है, who purchase the goods on credit, जिसने सामान खरीदा है वो परचेजर है, जिसने सामान बेचा है वो सेलर है। ठीक है सर, कहा जाता है कि मेकर ऑफ बिल, ये बिल का मेकर है, बनाने वाला, और ये कौन है sir? Acceptor, acceptor of bill. जब सेलर बिल बनाएगा तो उसे एक्सेप्ट करेगा, साइन करेगा कौन? परचेजर की हाँ मैं इतने समय बाद ये पेमेंट देने के लिए एग्री हूं, समझ आ गया? तो इसे एक्सेप्टर ऑफ बिल कहा जाता है। यही जो bills of exchange है, एक पार्टी के लिए bills रिसीवेबल बन जाएगा और एक पार्टी के लिए bills पेएबल बन जाएगा। तो इसके लिए क्या बन जाएगा sir? Bills receivable, bills receivable, और इसके लिए क्या बन जाएगा? Bills payable. अगर आपको पता हो तो इसके लिए करंट असेट्स हो गई, क्या हो गया सर? ये करंट असेट्स हो गया इसके लिए, इसको पैसे मिलेंगे, सेलर को पैसे मिलने हैं कुछ समय बाद, और इसके लिए क्या हो गया सर? करंट लायबिलिटी, है ना, कुछ समय बाद ही इसको इसका पैसा चुकाना होगा, तो इसके लिए करंट लायबिलिटी है और इसके लिए क्या है सर? करंट असेट्स है। तो bills of exchange दोनों ही पार्टियों के लिए, यानी कि सेलर के लिए क्या कहलाएगा सर? सेलर के लिए bills रिसीवेबल हो जाएगा और परचेजर के लिए यही bills पेएबल हो जाएगा। तो ध्यान रखें इस बात को, क्योंकि सेलर को पैसा मिलना है एक डिसाइडेड पीरियड ऑफ टाइम के बाद और इसे पैसा पे करना है, इसलिए इसकी करंट लायबिलिटी है, ठीक है। उधारी कितने के लिए? 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने मैक्सिमम, इससे ज्यादा की कोई उधारी नहीं होती है, ठीक है। चलिए इसी चैप्टर में इंपॉर्टेंट चीजें समझते चलते हैं। देखिए जो सेलर है और जो परचेजर है, इस चैप्टर में मोस्टली ये वर्ड यूज नहीं होगा। सेलर की जगह जो वर्ड यूज होगा वो वर्ड यूज होगा ड्रॉर। क्या वर्ड यूज होगा सर? ड्रॉर। तो ड्रॉर कौन होता है? सेलर होता है, जो गुड्स को सोल्ड करा। तो वर्ड हम क्या यूज क्या करेंगे? ड्रॉर यूज करेंगे। परचेजर को यहां पर जो वर्ड इस चैप्टर में यूज करेंगे वो यूज करेंगे ड्रोई। क्या यूज करेंगे सर? ड्रोई, ठीक है। तो ड्रोई कौन है? परचेजर, यानी कि सामान खरीदने वाला, राइट। इसको मेकर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मेकर, एक ही चीज है, क्योंकि इसने बिल को बनाया है, बिल को इसी ने लिखा है। अच्छा जी, तो ड्रोई को और कुछ कहा जाता है? जी सर बिल्कुल, एक्सेप्टर, ठीक है, एक्सेप्टर ऑफ बिल। तो ये एक्सेप्टर भी है, ड्रोई भी है, परचेजर भी, ध्यान रहेगा। तो बिल्कुल ये आसानी से आप समझते जाइए कि bills of exchange की क्या कहानी है, कैसे चलेंगे, क्या करना है इसमें, और सारी बातें हम इसमें जानते हुए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक, ये बेसिक्स आपको पूरा समझ आ गया। अब चलते हैं यानी कि दूसरा टॉपिक इसके अंदर जो है, अब बेसिक जानने के बाद आपको ये जानना जरूरी है कि uses of bills of exchange for the drawer, ठीक है, ड्रॉअर इसका क्या यूज कर सकता है। अब जो मैं टॉपिक लिख रहा हूं यहां पर वो मेंशन कर रहा हूं, देखिए uses, uses of bills of exchange for the drawer. लेकिन इस टॉपिक को करने से पहले मैं आपको बताता हूं कि uses of bills of exchange by the drawee, ठीक है। तो जो ड्रॉई वाला जो टॉपिक है वो मैं आपको बताता हूं कि ड्रॉई के लिए क्या यूज है इसका।
अब ड्रोई, सबसे पहले जो ड्रोई है वो क्या करेगा? देखिए ड्रोई का एक ही काम है, वो फाइनली वेट करेगा अपने टाइम पीरियड का, यानी कि मैच्योरिटी डेट का, कि दो महीने का डेट है, तीन महीने का डेट है, उस पर वो पेमेंट कर सकता और कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। ड्रोई के लिए कितना ऑप्शन रहेगा सर? मैं बात कर रहा हूं ड्रोई की, बार बार ध्यान देखिए, ड्रोई कौन है? परचेजर है। परचेजर का एक ही काम है, ऑन टाइम पेमेंट करना, बस। लेकिन मैं आपको इसलिए टॉपिक क्या पढ़ा रहा हूं, uses of bills of exchange for the drawer. Drawer इसके क्या यूज कर सकता है? ड्रॉर्स के लिए अलग अलग यूज हैं, लेकिन ड्रॉई के लिए एक ही काम है, ऑन टाइम पेमेंट करना। ड्रॉर के लिए कितने यूज हैं? जो है इतने यूज बताऊंगा वो यूज हैं, चार यूज हैं ड्रॉर के लिए, लेकिन ड्रॉई के लिए कोई यूज नहीं, ड्रॉई को केवल पेमेंट करना है, ठीक है। तो आपको सारी चीजें समझ में आ रही होंगी, उम्मीद करता हूं। आप अगर नए हैं, फिर से आपको याद दिला देता हूं, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि सेकंड टर्म का कोर्स आपका बहुत बढ़िया तरीके से स्टार्ट हो गया है। आपको सारी वीडियोस यहीं पर मिल जाएंगे और अच्छे से मैं पढ़ा रहा हूं आपको बहुत ही आसान तरीके से, तो आपको समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। अच्छा लगता है शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, ताकि उन लोगों को भी फायदा मिले और हमारा जो चैनल है वो भी उन लोगों तक पता चले कि हाँ, हम आपके लिए कोशिशें जारी कर रहे हैं, कर रहे हैं कोशिश है, ठीक है। तो uses of bills of exchange की अगर मैं बात करूं तो देखिए ड्रॉर के लिए कितने यूजेस सर, वो क्या कर सकता है। नंबर एक, सबसे पहला है retaining the bill, retaining the bill till the date of, till the date of maturity. भाई पहला ऑप्शन है कि वो बिल को संभाल कर रखे मैच्योरिटी डेट तक। कौन? ड्रॉर। कौन? सेलर। सेलर ने गुड्स बेचा था, उसने एक बिल बनाया था, उसके लिए वो bills रिसीवेबल है, उस bills रिसीवेबल को बाकायदा संभाल कर रखे तीन महीने तक, दो महीने तक, जितने भी दिन के लिए बनाया था, और उसके बाद वो पेमेंट उससे ले ले ड्रॉई से। समझ आ गया? तो पहला ऑप्शन है रिटेनिंग का, सिंपल। दूसरा ऑप्शन उसके पास ये है, discounted the bill from the bank, from the from the bank before maturity, before maturity. देखिए दूसरा ऑप्शन है डिस्काउंटेड करवाने का। अभी डिस्काउंटेड क्या होता है? मानकर चलिए मैंने गुड्स बेचा आपको उधार में दस हजार रुपए का, ठीक है, और जो बिल बनाया मैंने वो बनाया फोर मंथ्स के लिए, यानी कि चार महीने बाद आप मुझे पेमेंट करने वाले। मानकर चलिए मुझे पैसों की पहले जरूरत पड़ गई, तो बैंक एक फैसिलिटी देता है कि आप उस बिल को लेकर आइए मेरे पास और उसे डिस्काउंटेड करवा लीजिए, यानी कि उसकी इमीडिएटली पेमेंट वो मुझे दे देगा। मैं दस हजार का बिल दूंगा, जितने मंथ्स रह रहे हैं पेमेंट लेने में उतने मंथ्स का वो अपने अकॉर्डिंग चार्ज डिडक्ट करेगा और तुरंत मेरे अकाउंट में, बैंक अकाउंट में पेमेंट बैंक कर देगा।
जब चार महीने खत्म होंगे तो बैंक खुद ही आपसे पेमेंट कलेक्ट कर लेगा। बात समझ में आई होगी कि बैंक से डिस्काउंटेड करवाने का मतलब यह है कि मैच्योरिटी पीरियड से पहले अगर सेलर को पैसों की जरूरत है तो वो अपना बिल लेकर बैंक के पास जा सकता है और बैंक से कह सकता है इसे डिस्काउंटेड कर दीजिए। डिस्काउंटेड का मतलब है एट ए टाइम वो पैसा बिल का आपको दे देगा, मतलब मुझे दे देगा, और उसका जो चार्ज है वो कट करके बाकी पैसा मेरे अकाउंट में डाल देगा। ठीक है, तो यहां पर दूसरा ऑप्शन ये होता है discounted the bill from the bank before maturity. सही है, अगर चार महीने से पहले मुझे पैसा चाहिए तो डिस्काउंटेड करवा सकता हूं। जो थर्ड ऑप्शन है वो है sir endorsement of bill, of bill of bill to a creditor, to a creditor for payment of his डेप्ट। डेप्ट का मतलब यहां उधारी है, ठीक है, क्या है सर? उधारी। देखिए थर्ड ऑप्शन क्या है मेरे पास, मैंने अभी आपसे कहा था कि मैंने आपको दस हजार रुपए का सामान उधार में बेचा। अब मेरे पास एक बिल है जिसका नाम है bills रिसीवेबल और आपके पास वही bills पेएबल है। तो मेरे पास एक और यूज है, मानकर चलिए वही दस हजार रुपए सेम चार महीने बाद मुझे भी किसी को देने हैं, दस हजार रुपए किसी को देने हैं, तो मैं एक काम करूंगा, उस बिल को ही उसे ट्रांसफर कर सकता हूं, वो बिल ही उसे सेंड कर दूंगा मैं और कहूंगा कि ये पेमेंट आपको चार महीने बाद इस पार्टी से मिल जाएगी। इसका नाम है एंडोर्समेंट ऑफ बिल, यानी कि बिल को ट्रांसफर कर देना। ठीक है, तो एंडोर्समेंट बिल समझ में आया होगा। एंडोर्समेंट ऑफ बिल का मतलब सिंपल सी कहानी है कि मुझे भी किसी को चार महीने बाद अगर सेम अमाउंट देना है तो ये बिल ही जो मेरे पास पड़ा है वो मैं उसे ट्रांसफर कर दूंगा कि ये लीजिए चार महीने बाद इस व्यक्ति से आपको पेमेंट मिल जाएगी। अगर चार महीने बाद आपने उसे पेमेंट नहीं दिया तो वो मुझे कॉल करेगा, मुझे बोलेगा, बाकी आगे की प्रोसेसिंग आगे चलेगी वीडियो में। समझ आ गया? तो एंडोर्समेंट समझ आ गया होगा कि एंडोर्समेंट में क्या ऑप्शन है। फोर्थ ऑप्शन रहेगा हमारे पास bill is sent, bill sent to the bank for collection. Bill is sent to the bank for collection. ये फोर्थ ऑप्शन रहेगा मेरे पास कि ऐसे बिल मेरे पास बहुत सारे होते हैं, तो बहुत सारे बिल होते हैं मेरे पास, तो मैं किन के किन की डेट याद करता रहूंगा। बहुत सारे काम और भी होते हैं जिन पे फोकस करना अच्छा रहेगा। तो हमें जो बैंक है हमारा वो एक और फैसिलिटी देता है कलेक्शन का। <coughs> सॉरी, वो कहता है कि सारे बिल आप मुझे लाकर दे दीजिए, मैं खुद ही कलेक्ट करता रहूंगा डेट वाइज। तो बैंक हमारा ये काम जब हमें कर रहा है विदाउट चार्ज, तो हम क्या करते हैं, वो सारा बिल बैंक को हम दे आते हैं और वो समय आने पर, डेट आने पर उनको कलेक्ट करता रहता है। सही है, तो बिल का कलेक्शन अपने आप ही हो जाता है बैंक के थ्रू। तो ये चार ऑप्शन रहेंगे हमारे पास जिसमें मैंने लिखा है uses of bills of exchange for the drawer. Drawer ये चार यूजेस कर सकता है। ठीक है, आगे चलते हैं, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है इसके अंदर इंपॉर्टेंट। तो uses of bills of exchange आपको समझ आ गया होगा। ठीक है, और अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक, इसके अंदर क्या समझना है हम लोगों को और इसके अंदर कुछ important terms हैं, चलते रहेंगे। वैसे तो जहां जो जरूरत पड़ेगी मैंने कहा वहीं बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि एक बर्डन हो जाए आपके लिए, बेसिक बहुत जरूरी है आपके लिए। important terms में देखिए आपको मैं तीन चीजें यहां पर बताता हूं। सबसे पहले एक होती है यहां पर जो एक है, पहला जो समझा रहा हूं वो है ड्यू डेट, सही है। क्या है सर? Due date. दूसरा मैं आपको जो बता रहा हूं वो रहेगा हमारा ग्रेस पीरियड, ठीक है, ये सब इसी चैप्टर के कंसर्न में है। और थर्ड रहेगा हमारे पास मैच्योरिटी डेट, जिसका नाम बार-बार आ रहा है, ठीक है, मैच्योरिटी डेट, राइट। तो देखिए मैच्योरिटी डेट क्या होता है, ड्यू डेट क्या होता है, ग्रेस पीरियड क्या होता है, वो समझिए। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपको बताऊं तो ड्यू डेट क्या होता है समझिए। मैंने कहा था आपको मैंने दस हजार रुपए का गुड्स उधार में बेचा, एक बिल बनाया, उसके ऊपर लिखा गया चार महीने बाद आप मुझे इसकी पेमेंट कर दीजिएगा, सही है, आपने एक्सेप्ट कर लिया चार महीने बाद। अब वो जैसे ही चार महीने कंप्लीट होंगे वो जो डेट आएगी उसे क्या कहेंगे आप, ड्यू डेट कहेंगे, सही है। मैंने बिल लिखा दो महीने के लिए, तो जैसे ही दो महीने बीतेंगे जो डेट आएगी उसे क्या कहेंगे आप, ड्यू डेट कहेंगे, सही है। मैंने बिल लिखा थर्टी डेज के लिए, तो जैसे ही थर्टी डेज कंप्लीट होते हैं आफ्टर सेल, वैसे ही आपका क्या आ जाएगा, ड्यू डेट आ जाएगा, ठीक है। तो ड्यू डेट सिंपल सा मीनिंग है कि date on which payment, date on which payment of bill is due और पेएबल, ठीक है, अमाउंट ऑफ बिल पेएबल, ठीक है, date on which amount of bill, यहां ये लिख देता हूं मैं, ज्यादा अच्छा रहेगा, amount of bill is due और पेएबल, ठीक है। तो जिस डेट को पैसा देना बनता है वो आपकी ड्यू डेट कहलाएगी। लेकिन सर हम लोग खासकर ड्यू डेट पे तो कोई पेमेंट होती नहीं परफेक्टली किसी की, तो लीगली इसलिए गवर्नमेंट ने इसमें थ्री डेज और अलाउ कर दिया, तो ग्रेस पीरियड जिसे कहा जाता है। तो देखिए यहां लिख दे रहा हूं मैं three days of grace period, three days of grace period is allowed, सही है। तो और क्या अलाउ है सर, तीन दिन का ग्रेस पीरियड भी मिलता है, यानी कि अगर आप ड्यू डेट पे पैसा नहीं दे पाए तो आपके पास तीन दिन का समय और होता है, उन थ्री डेज के अंदर आपको पेमेंट कर देनी चाहिए कंपलसरी, ठीक है। तो देखिए three days of grace period allow होगा। अब मैच्योरिटी डेट की अगर मैं बात करूं तो मैच्योरिटी डेट क्या होता है, ड्यू डेट में आप थ्री डेज और ऐड कर लीजिए और जो डेट आएगी आपके पास कैलकुलेट होके वो क्या कहलाएगा सर, वही कहलाएगा आपका मैच्योरिटी डेट। तो देखिए मैं यहां पर लिख देता हूं सेम चीज कि date on which amount of bill is compulsory payable, सही है, सर दोनों चीजें तो सेम हो गई। मैंने यहां लिखा था अमाउंट इज ड्यू और पेएबल, देना है इस दिन, इस दिन दे देना चाहिए आपको। लेकिन यहां मैंने लिखा है date on which amount of bill is compulsory payable, इस डेट को तो आपको कंपलसरी पे करना ही पड़ेगा, वरना लीगल एक्शन आपके खिलाफ हो सकता है, ठीक है। तो ये कैसे आता है, देखो मैच्योरिटी डेट की कैलकुलेशन कैसे करेंगे आप। मैच्योरिटी डेट की जो कैलकुलेशन है वो सिंपल है सर। ड्यू डेट अगर आपको आपने कैलकुलेट कर लिया तो ड्यू डेट में 3 days of grace period add कर दीजिए, तो क्या मिल जाएगा आपको, मैच्योरिटी डेट मिल जाएगा आपको। समझ आ गया? तो आपको ड्यू डेट समझ आ गया होगा, ग्रेस पीरियड कितना होता है वो समझ आ गया होगा, और आपको मैच्योरिटी डेट भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चंस लेकर आऊंगा, यानी कि जिसमें हम लोग कैलकुलेट करेंगे due date and maturity dates को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। Due dates and maturity date calculate करेंगे, लेकिन उससे पहले दो इंपॉर्टेंट बातें जान लीजिए जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो क्वेश्चंस में भी काम आएंगी और अलग से भी आपके काम में आ सकती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट मैंने लिख दिया आपके लिए। दो इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट क्या है, पहला मैंने लिखा है if maturity comes on a public holiday, public holiday कह लीजिए, गस्टेड या फिक्स हॉलीडे कह लीजिए, then bill is payable before one day of maturity. ये बहुत ध्यान से आपको समझना है। देखिए मानकर चलिए कि हमने ड्यू डेट को पैसा तो दिया नहीं, ठीक है सर, 3 दिन के आपको ग्रेस पीरियड भी मिल गया, कौन सा डे आ गया, मैच्योरिटी डेट आ गया। अब मानकर चलिए जो मैच्योरिटी डेट आपका पड़ रहा है वो पड़ रहा है एक पब्लिक हॉलीडे पे, पब्लिक हॉलीडे, गस्टेड हॉलीडे, जैसे मान लीजिए 2 अक्टूबर पड़ रहा है, तो 2 अक्टूबर सबको पहले से पता होता है, छुट्टी होती है, बैंक क्लोज होगा, तो आपको एक दिन पहले ही बिल को मेट करना है। समझ आ गया? Then bill is met one day और before one day of maturity. समझ आ गया? तो बिल को आपको एक दिन पहले ही मेट करना है, एक दिन पहले ही चुका देना पड़ेगा। समझ आ गया? जो मैच्योरिटी डेट है मानकर चलिए वो 26 जनवरी पड़ा, 15 अगस्त पड़ गया, ऐसे ये छुट्टियां जो होती है फिक्स होती है, संडे पड़ गया तो संडे फिक्स होता है, इन सब डे पे आ रहा है तो एक दिन पहले ही आपको पैसा देना होगा, क्योंकि ये सबको पहले से कंफर्म है उस दिन बैंक बंद होगा। तो ध्यान रखिएगा one day of before one day of maturity. लेकिन अगर मैंने लिखा है maturity comes on emergency holiday then bill is payable after one day of maturity. मान लीजिए कि जिस दिन हमारी मैच्योरिटी डेट आने वाली थी रात को ही घोषणा हो गई कि कल लॉकडाउन होगा, तो लॉकडाउन होगा, बैंक क्लोज रहेंगे, पूरी तरह से अर्थव्यवस्था क्लोज है, तो आप क्या कर सकते हैं, अगले दिन, उससे अगले दिन जब भी वो खुलेगा, समझ आ गया, यानी कि 2 दिन का लॉकडाउन, 2 दिन बाद, 3 दिन का, 3 दिन बाद, समझ आया? तो कोई भी इमरजेंसी हॉलीडे आती है तो आपको मैच्योरिटी डे के बाद पेमेंट कर सकते हैं आप, समझ गया। लेकिन मैच्योरिटी डेट के बाद कब, जब वो हॉलीडे खत्म हो जाएगा तब आप पेमेंट कर सकते हैं, समझ आ गया। तो इससे आपका ये बेसिक और भी ज्यादा क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको अगले वीडियो में सिखाता हूं कि आप कैसे ड्यू डेट और मैच्योरिटी डेट को कैलकुलेट करेंगे। सही है, वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप नए हैं, ताकि ये सेकंड टर्म का कोर्स परफेक्टली आप करते रहें। ठीक है, ओके।